सबको प्रभुयेसु मसी के नाम में जय मसी की दोस्तों दोस्तों मनुसों के बीच में अपने भगवान और देपी देपताओं को लेकर कापी ज़्यादा बात भी बात होता रहता है कोई कहता है हमारा भगवान सबसे महान और सक्तिसाली है तो कोई कहता है हमारा इस्वा सब से सच्चा और सर्वसक्तिमान है दोस्तो इसी प्रकार हमारे एवब इस्वा सी तथा अन्य धर्म संप्रदाय की लोग मसी भाई बेहनों के उपर दोस लगाते हुए सवाल करते हैं और वे लोग कहते हैं कि इसाई लोग अपने भगवान इसु मसी के नाम को उचा करने के लिए लोगों को पैसो का लालस देकर अपनी ओर करते हैं और छोटे-छोटे वच्चों का ब्रेन वास करके उनके दिमाग में इसु मसी के नाम को भरते हैं और उन्हें येसु मस्य के नाम को जवरजस्ति बुलवाते हैं दोस्तों मैं राजीब दिक्सित सर का एक वीडियो क्लिप आपको दिखाना चाहता हूँ जिसमें ओहां बता रहे हैं कि किस प्रकार इसाई मिस्नरियां चोटी-चोटी बच्चों का ब्रेन वास करके उनके दिमाग में येसु के नाम को बैठाते हैं तो चलिए पहले इस वीडियो को देख लेते हैं फिर आगे हम बात करेंगे इसे इसे दिमाग गुमाए जाते हैं एक कॉन्वेंट स्कूल के खिलाफ मैंने मुकतमा दाखिल किया हुआ है गुजरा थाई कोड में मामला क्या था छोटे-छोटे बच्चे वहां पढ़ने को आते हैं तो उन बच्चों को लेने के लिए बस जाती है तो ड्राइवर को कहा जाता है कि जान बूज के बस बंद कर लेना तो कभी भी वो ड्राइवर बस बंद कर देता है फिर बच्चों को कहता देखो बस खराब हो गई तुमारे भगवान का नाम लो तो बच्चे का नाम लेते हैं फिर वो बच्ची आके अपने घर में मम्मी पप्पा को बोलते हैं अरे देखो हमारी बस खराब हो गई थी हमने इसा मसी का नाम लिया और चाले हो दो दोस्तों कहीं न कहीं राजीब सर की बाते सही भी है क्योंकि कई सारे इसाई मिस्णरी स्कूल्स में इस प्रकार की बात यह होती देखिए मैं पहले आपको यहां बता दू कि मिस्णरी स्कूल्स विसेस कर रोमन कातलिक चर्चेस कही होती है देखिए मेरे हिसाब से कोई भी मसी भाई बेहन इस प्रकार धोके से बच्चों के अंदर येशो मसी को एक सूपर हीरो के रूप में दर्साना गलत है ऐसा नहीं करना चाहिए लेकिन मैं आपको यह कहना चाहूँगा कि आप लोग अपने वच्चों को येशो मसी के बारे में बताएं उनके गूण और सोभाव तथा चिन्ह चमतकारों के बारे में बताएं हर रोज प्रभू के वचनों के साथ बढ़ा करें ताकि उनमें परमेश्वर का प्रेम आनंद और सांती बनी रहे साथ इसाथ बच्चों के अंदर अच्याचे गुणों का उत्पन भी होगा देखिए कहीं पर भी आप लोगों को येशो मसी के बारे में बताएं तो निश्वार्थ भाव से बिना डरे बेज इज़क लोगों को येशो मसी के बारे में बताएं ताकि व उन्हें लगता है कि Christians यानि इसाई वे हैं जो येशु मसी पर विश्वास करते हैं और उनकी पूजा करते हैं पर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि जो भी यह सिवकार कर लेता है कि इसा मसी को छोड़ कर और कोई दूसरा परमेश्वर नहीं है और साथ ही परमेश्व कानों को भी उतना ही विश्वास अर समान करते हैं उनमें परमेश्वर के वचन का समझ ना होने के कारण संसार के रीटी से चलते हैं दोस्तों यही लोग होते हैं नाम मात्रह मसीहीव मैं अंत में यही कहना चाहूंगा कि आज आप लोग अपने आप को जांचे और परकें क क्या आप एक सच्चे मसी हैं या फिर एक नाम मात्र के मसी तो चलिए इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ परमिस और आप सब के साथ रहें